नमस्कार दोस्तों, ऑडियो बुक चैनल में आपका स्वागत है। आज के चित्रकार हैं के.सी.एस. पणिकर। दोस्तों, सबसे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। KCS पणिकर का जन्म 30 मई सन 1911 को केरल के कोयम्बटूर नामक स्थान पर हुआ। इनके पिता चिकित्सक थे और इन्हें भी चिकित्सा के क्षेत्र से ही जोड़ना चाहते थे, किंतु पणिकर ने एक कलाकार का हृदय पाया था। चेन्नई के क्रिश्चियन कॉलेज में अध्ययन करने के पश्चात इन्होंने भारतीय टेलीग्राफी विभाग में नौकरी की, किंतु वे इससे संतुष्ट नहीं हुए। पाँच वर्ष पश्चात उन्होंने व्यापारिक बीमा कंपनी में नौकरी की, किंतु यह नौकरी भी उनके कलाकार हृदय को नहीं रोक पाई। अतः सन 1936 में कला की विधिवत शिक्षा प्राप्त करने हेतु उन्होंने चेन्नई स्कूल ऑफ आर्ट्स में प्रवेश लिया। यहाँ उनकी योग्यता को देखते हुए उन्हें चित्रकला के छह वर्षीय पाठ्यक्रम के सीधे तीसरे वर्ष में प्रवेश दे दिया गया। उस समय प्रसिद्ध सृजनशील चित्रकार एवं मूर्तिशिल्पी Devi Prasad Rai Chaudhary Chennai school of arts के प्रिंसिपल थे। उनके निर्देशन में पणिकर ने दक्षता के साथ डिप्लोमा प्राप्त किया एवं वहां अध्यापन कार्य प्रारंभ कर दिया। यहाँ वे पहले अध्यापक, फिर उपप्राचार्य एवं बाद में प्राचार्य के पद पर पहुंचे। पणिकर ने कला शिक्षा को नए आयाम देने के प्रयास किए। उनके कार्यकाल में चेन्नई स्कूल ऑफ आर्ट्स ने कला शिक्षण के क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बनाई और उसका नाम भारत के प्रमुख कला केंद्रों में गिना जाने लगा। पणिकर की कला पर मुख्य रूप से बंगाल स्कूल के विद्रोही कलाकार यामिनी राय, विनोद बिहारी मुखर्जी तथा यूरोपीय कलाकार पॉल क्ली की कला का प्रभाव पड़ा। उन्होंने सभी कलाकारों की कला की मूल प्रेरणा को ग्रहण कर उसे भारतीय ऐतिहासिक कला से जोड़कर अपनी मौलिक कला में समायोजित किया। सन 1940 से उन्नीस सौ सत्तावन तक पणिकर ने आकृति प्रधान कलाकृतियों का सृजन किया। इस दौरान उन्होंने सामाजिक जीवन से संबंधित भाव प्रधान आकृतियों को अपने चित्रों में अभिव्यक्त किया। उनके माँ बेटा सीरीज के चित्रों में यह लोक चेतना स्पष्ट रूप से अभिव्यक्त हुई है। वे तैल रंग तथा जल रंग दोनों ही माध्यमों में कार्य करते थे। सन 1960 में पणिकर की कला में एक खास परिवर्तन आया। इस समय की उनकी कला तांत्रिक कला से मिलती जुलती है। उन्होंने रेखात्मक ज्यामितीय प्रतीकों, रंगों के ज्यामितीय क्षेत्रों तथा अपठित लिपि के समान रेखीय चिन्हों के समायोजन से कुछ ऐसे चित्रों का सृजन किया जो किसी रहस्यात्मक तंत्र साधना की पुस्तक के गूढ़ अर्थ वाले पृष्ठों के समान प्रतीत होते हैं।
इनमें धरातल में हल्के रंगों का प्रयोग किया गया है। कहीं कहीं हल्के रंगों से कुछ क्षेत्र बना दिए जाते हैं अथवा रेखाओं और रंगों से छोटे छोटे ज्यामितीय आकार बनाकर शेष स्थान में बारीक रेखाओं के द्वारा अस्पष्ट लिपि के समान चिन्ह बनाए गए हैं। चित्र के निचले भाग में गहरे रंग की क्षैतिज पट्टी होती है जिसमें श्वेत या श्वेत मिश्रित किसी अन्य रंग के कुछ चिन्ह चित्र के ऊपरी भाग के समान ही अंकित रहते हैं। आदम और हव्वा, ईसा, बसंत तथा बड्स एंड सिंबल सीरीज आदि पणिकर की प्रसिद्ध कृतियां हैं। धन्य है शांति दूत नामक चित्र में अजंता और सितन्नवासल के समान विशाल संयोजन किया गया है। पणिकर ने अपने चित्रों में जीवन और समाज के अनुभवों को प्रस्तुत किया है जिसमें व्यंग्य का भी समावेश है। विकृतियों में कहीं कहीं फाओ कला आंदोलन का भी प्रभाव दिखाई देता है। पणिकर के बसंत नामक चित्र में आकृति की गोलाइयों को अत्यंत कोमल रूप में चित्रित किया गया है। चित्रण में यद्यपि किंचित विचित्रता है तथापि यह अत्यंत प्रभावशाली है। चित्रतल के विस्तार का कुशलता से प्रयोग किया गया है। तूलिका से अंकित रेखाओं के माध्यम से शरीर के कोमल स्थानों का सुंदर संकेत दिया गया है। मुख्याकृतियों को बड़े आकार में तथा तिरछी भंगिमा में अंकित करना पणिकर की एक खास पहचान है। इनमें ग्रीवा कहीं कहीं बहुत मुड़ी हुई है। नेत्र बड़े बड़े तथा मत्स्याकार हैं एवं पुतलियां कटाक्ष की ओर चित्रित की गई हैं। यहाँ तक कि पशु आकृतियों में भी नेत्रों का चित्रण इसी प्रकार किया गया है, जिस पर राजपूत कला की परंपरागत प्रवृत्ति का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। ईसा की आकृति में भी यही विशेषताएं दृष्टिगोचर होती हैं। उनके अनेक चित्रों में मुखाकृति की तुलना में शरीर बहुत छोटे अंकित हैं जो बाल कला की प्रवृत्ति है। पणिकर की अनेक मानवाकृतियों में धड़ एक दंड की भांति है। दो आकृतियां, बसंत, काली लड़की, पतिता तथा ईव आदि चित्रों में इसी तकनीक का प्रयोग किया गया है। उनके शांतिकर्ताओं के चित्र में पाश्चात्य एकेडमिक शरीर शास्त्रीय नियमों का पर्याप्त प्रभाव देखा जा सकता है। इनके चित्रों का प्रथम प्रदर्शन सन 1926 में फाइन आर्ट सोसाइटी चेन्नई की अखिल भारतीय प्रदर्शनी के साथ हुआ। सन 1928 से सन 1930 के मध्य इन्होंने चेन्नई आर्ट सोसाइटी की अखिल भारतीय प्रदर्शनी में भाग लिया। इसके पश्चात देश विदेश में इनके चित्रों की अनेक प्रदर्शनियां आयोजित की गई। सन 1938 में इन्हें फाइन आर्ट्स सोसाइटी, पश्चिम बंगाल का पुरस्कार प्राप्त हुआ। सन 1960-70 के मध्य राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त 16 कलाकारों में से पणिकर भी एक थे।
सत्तर के दशक में पणिकर को केंद्रीय ललित कला अकादमी की रत्न सदस्यता से सम्मानित किया गया। पणिकर के चित्र व्यक्तिगत संग्रहों के अतिरिक्त राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय, नई दिल्ली, राष्ट्रीय कला संग्रहालय चेन्नई एवं मैसूर के कला संग्रहालय में एवं विदेशों में भी संग्रहीत हैं। विपरीत परिस्थितियां उत्पन्न हो जाने के कारण पणिकर ने सन उन्नीस सौ सड़सठ में चेन्नई के कला और शिल्प के राजकीय विद्यालय के प्राचार्य पद से अवकाश ले लिया। उन्होंने हस्तशिल्प कला कौशल की उन्नति एवं विस्तार के लिए भी बहुत प्रयत्न किए, साथ ही वस्त्राभूषणों में भी कलात्मकता का समावेश किया। उन्होंने हस्तशिल्प संघ की स्थापना की। धीरे धीरे इस संघ द्वारा किए गए कार्यों का विस्तार हुआ तथा इसके द्वारा बनाई गई हस्तशिल्प कलाकृतियों का विदेशों में निर्यात होने लगा। परिणामस्वरूप इटली की निर्यात बाटिकों से प्राप्त धनराशि से कुछ असंतुष्ट कलाकारों ने साथ मिलकर चेन्नई के पास ही एक भूमि खरीदकर एक ग्राम की स्थापना की। कलाकारों के इस ग्राम का नाम चोलमंडल रखा गया। चित्रकार, मूर्तिकार एवं हस्तशिल्पी वहां रहने के लिए गए। वहां उन्होंने अनुकूल एवं बंधन मुक्त वातावरण में अपनी कला साधना की। इन कलाकृतियों की बिक्री कर वे अपनी आजीविका प्राप्त करते थे। सेवानिवृत्ति के पश्चात पणिकर भी इस कलाकारों के ग्राम में रहकर कलात्मक सृजन करने लगे। उन्होंने अपनी लगभग पचास कलाकृतियां केरल की जनता के नाम कर दी। अपने जीवन के अंतिम दिनों में पणिकर बीमार रहने लगे थे। उनका देहावसान 15 जनवरी 1977 को हुआ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए कलाकार के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।